Hello and welcome to MycareerPathshala friends, welcome back. आज फिर से हम लोग डिस्कस करते हैं पार्ट टू यानी कि UP NEET counselling 2024 के प्रोसेसेस के बारे में। तो सबसे पहला पॉइंट आज हमारा जो होगा वो होगा NEET counselling यूपी के लिए आपको किस तरह से अलॉटमेंट एंड जो कॉलेजेस की लिस्टिंग होगी वो कैसे होगी, राउंड्स क्या होंगे, कितने होंगे, first round, second round, third round and stray vacancy, if possibly तो स्पेशल राउंड भी आपका स्ट्रे वैकेंसी का हो सकता है। तो ये सारे प्रोसेसेस में आपको रूल्स क्या-क्या फॉलो करने हैं, क्या-क्या रूल्स आपको पता होने चाहिए। देयरआफ्टर जब आपका एडमिशन के लिए आप वहाँ चले जाते हैं, सब कुछ हो जाता है, तब आपको फिर वहाँ पर अगर, अ, विड्रॉ करना है एडमिशन तो उसके रूल्स क्या होंगे, आपका किस तरह से पैसा जो Security Deposit में गया है वो आपका सेव रहेगा या फिर वो फॉरफिट नहीं होगा, इन सारी चीज़ों के बारे में आज रूल्स रेगुलेशंस के बारे में हम लोग आज डिस्कस करते हैं। तो आपको जैसा पता है कि यूपी बहुत ही स्ट्रैटेजिकल स्टेट है और यहाँ पर गवर्नमेंट, प्राइवेट या फिर आप डेंटल वगैरह MBBS कहीं भी एडमिशन लेने के लिए यहाँ सोच रहे हैं, अपने पोजीशन चेक कर पा रहे हैं कि यहाँ एडमिशन आपका हो जाएगा, तो फिर आप यहाँ पर सबसे पहले रूल्स रेगुलेशन जरूर जान लीजिए, क्योंकि अगर आप यहाँ पर आ रहे हैं यूपी के अंदर तो फिर आपको 2 लाख रुपए जो प्राइवेट कॉलेजेस की काउंसलिंग के लिए Security Deposit है वो हमेशा रिस्कियर जोन में रहता है, क्योंकि यूपी ने ही इस चीज़ को स्टार्ट किया था ऑलमोस्ट 2019 ऑनवर्ड, जहां से कि फिर पूरे कंट्री में जो है Security Deposit का एक फंक्शनैलिटी स्टार्ट हो गया। लेकिन जहां पर बात आती है कि Security Deposit मेरा बच भी जाए और मेरा एडमिशन भी जो है सो मैं कहीं और चाहूँ तो उसके लिए मैं कहीं, अ, मूव कर सकूँ, शिफ्ट कर सकूँ, तो वैसे केस में क्या करना है कि भाई मेरा ये Security Deposit कहीं से वेस्ट नहीं जाए या फिर ये फॉरफिट ना हो। तो लेट्स स्टार्ट, हम लोग देखते हैं आज कि सबसे पहले जो आपका मान लो फॉर्म वॉर्म भरा गया और अब चॉइस फिलिंग की बारी आ गई, लॉकिंग की बारी आ गई, अब एडमिशन होने जैसी बात होगी। तो जब एडमिशन आप केस वन यानी कि राउंड वन में केस वन जो होता है वो है कि आप यहाँ एडमिशन ले लीजिए। केस टू होता है कि आप फ्री एग्जिट करिए। लेकिन यहाँ सबसे जो एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है वो है कि कॉलेज को आपको रिपोर्ट के साथ-साथ वहाँ एडमिशन भी लेना पड़ेगा। यानी कि अगर आपको यूपी में कोई भी कॉलेज, Private college मिल चुका है एडमिशन के लिए, तो फिर आप अब वहाँ एडमिशन ले लीजिए, तभी आप सेकेंड राउंड के लिए या तो अपग्रेड होंगे या फिर वहाँ से आप विड्रॉ के लिए भी एलिजिबल होंगे। इसी केस में आपका 2 लाख रुपए, 2 लाख रुपए जो आपने Security Deposit दी है at the time of registration, वो तभी फॉरफिट नहीं होगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, यानी एडमिशन आप नहीं लेते हैं, चाहे कॉलेज की जो भी फीस रहे, अब उस कॉलेज में आपका जो अलॉटमेंट हुआ है वो अगर आप सीट नहीं ले रहे हो या फिर एडमिशन नहीं ले रहे हो तो आप वहां पर विड्रॉ का ऑप्शन दे करके भी अपने Security Deposit लूज कर सकते हैं। केस टू होगा कि अगर आपको Security Deposit लेना है, आपको इधर एडमिशन नहीं लेना है और आप यहाँ से विड्रॉ करना चाहते हैं, तो उसका जो डेट रहेगा, जैसे मान लें कि अगर फिफ्थ ऑफ अगस्त को सेकेंड राउंड स्टार्ट होने वाला है तो फर्स्ट राउंड की एडमिशन का withdrawal जो है वो थर्ड ऑफ अगस्त को इधर अप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि दो दिन पहले आपको उनको बताना पड़ेगा। थर्ड अगस्त ये आपके लिए डेट है जो दो दिन पहले आप यहाँ पर उनको इन्फॉर्म करिए कि नोडल सेंटर पर जाकर आप उनको ये बताएंगे कि भाई आपको एडमिशन नहीं लेना है, विड्रॉ करना है, तो आपकी सारे के सारे सिक्योरिटी एंड फीस वो रिफंड हो जाएगी। अब आते हैं सेकंड राउंड में। सेकंड राउंड में प्रोसेस क्या रहेगा? सेम प्रोसेस रहेगा, आपको यहाँ भी कोई भी अलग से कुछ पैसे नहीं देने होते। लेकिन अगर आपका withdrawal का केस आता है तो सेकंड राउंड में भी आप पहले नोडल सेंटर पर या जाकर दो दिन पहले इन्फॉर्म करेंगे। सपोज दैट 20 अगस्त को सेकंड राउंड स्टार्ट होने वाला है, तो फिर आप 18 तारीख और 17 तारीख के दिन तो उनको आप नोडल सेंटर पर यह बता देंगे कि आपको विड्रॉ करना है, देन ओनली आपका Security Deposit और फीस जो जमा किया हुआ है फर्स्ट राउंड में वो आपका रिफंड होगा। ना अब इसमें बहुत सारे ऐसे केसेस भी हैं जहां पर बच्चे मिस कर जाते हैं कि वे उनको आप इन्फॉर्म ही नहीं करते या फिर उनको आप रिपोर्ट नहीं करते, एडमिशन भी आपने नहीं लिया है, तो एडमिशन नहीं लिया है तो भाई फर्स्ट राउंड में तो फिर तो आपको इधर विड्रॉ का कोई केस ही नहीं बनता, क्योंकि आपका 2 लाख गया। अब जिस बच्चे ने इधर रिपोर्ट किया हुआ है, एडमिशन लिया हुआ है, अब वो बच्चा विड्रॉ करना चाह रहा है तो फिर उसका इधर रिफंडेबल सारा चीज हो जाएगा, प्रोवाइडेड कि वो दो दिन पहले काउंसलिंग स्टार्ट होने के सेकंड स्टेज का जो काउंसलिंग राउंड का उसके दो दिन पहले उनको बता दे। तो सेकंड राउंड में अब जो withdrawal का आपका सिनेरियो बनता है तो फिर थर्ड राउंड की काउंसलिंग डेट के दो दिन पहले आपको इन्फॉर्म करना पड़ेगा। द सेम प्रोसेस जैसे आपने फर्स्ट राउंड के बाद सेकंड राउंड के लिए किया था, बट यहाँ पर जो आपका withdrawal है वो आपको वही फिर जो है सो केस बनेगा जिसमें कि आप दो दिन पहले बता रहे हैं तो आपकी सारी चीज़ यहाँ पे लौटा दी जाएगी, रिफंड कर दी जाएगी। बट सिनेरियो वहां पर गड़बड़ हो जा सकता है जहां पर कि आप उस डेट के बाद या फिर फर्स्ट राउंड में जो आपने अलॉटमेंट में आपको जो कॉलेज मिला था उसमें एडमिशन लिया हुआ है और सेकंड राउंड में भी आपका अपग्रेड नहीं हुआ, सेम कॉलेज रह गया, सारा प्रोसेस आपको फॉलो करना पड़ता है फिर से।
अपग्रेडेशन के कॉन्टेक्स्ट में अगर वहाँ पर कोई और कॉलेज भी मिल गया है तो आपको एडमिशन लेना पड़ता है सेकेंड राउंड के अंदर, और उसमें एडमिशन जिस बच्चे ने नहीं लिया है तो फिर वो आगे काउंसलिंग के लिए एलिजिबल भी नहीं है और उसकी सारी की सारी जो डिपॉजिटेड अमाउंट है वो रिफंडेबल नहीं होती है, वो फॉरफिट हो जाता है, फीस वीस सारी चीज़ फॉरफिट हो जाती है। इसलिए ये बात ध्यान में रखिए कि भाई सिर्फ आपकी Security Deposit ही नहीं, tuition fees भी कहीं खतरे में पड़ सकता है। इसलिए बहुत ही लॉजिकली और बहुत ही टाइमली चीज़ों को करना यहाँ इम्पॉर्टेंट रहेगा। अब आते हैं फ्रेंड्स थर्ड राउंड में। थर्ड राउंड में आपका प्रोसेस फिर से वही रहेगा जिसमें कि आप यहाँ पर कोई भी अलग से पैसे वैसे नहीं देंगे। अगर आपको कॉलेज पीछे नहीं मिला हुआ है तो आप यहाँ पर थर्ड राउंड के लिए एलिजिबल हैं। ना जो आपका withdrawal का केस है, withdrawal केस में सबसे पहले तो ये है कि थर्ड राउंड के बाद आपको एडमिशन यहाँ लेने के मीन्स आफ्टरवर्ड्स जो है सो यहाँ पर फिर आपको छोड़ने की कोई इजाज़त नहीं है, कोई भी परमिशन आपको कॉलेज छोड़ने जैसा नहीं होगा। इफ इन केस अगर आप कहते हैं स्ट्रे वैकेंसी के पहले, ये गवर्नमेंट कॉलेज के केस में मैं बात करूंगा जिसमें कि आपको ये पता होना चाहिए कि अगर आप स्ट्रे वैकेंसी जो एप्लीकेशन आने वाली है उसके दो दिन पहले नोटिफिकेशन के अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज के मीन्स एडमिटेड स्टूडेंट हैं, अलॉटेड है आपको, तो वैसे केस में अगर आप विड्रॉ करते हैं तो आपकी पूरी की पूरी Security Deposit प्लस आपकी फीस जो जमा की हुई है कॉलेज में वो भी आपका फॉरफिट हो जाएगा। अब आते हैं प्राइवेट के केस में, थर्ड राउंड में withdrawal के लिए अगर हम रिक्वेस्ट देते हैं तो क्या होगा। इस केस में प्राइवेट कॉलेजेस में जो आपकी Security Deposit है 2 लाख की, वो आपकी पूरी की पूरी यहाँ पे फॉरफिट होती है और आपका फीस का 50% वो आपको रिफंड होता है, प्रोवाइडेड कि आप स्ट्रे वैकेंसी राउंड के नोटिफिकेशन के 2 दिन पहले, यानी कि फिर से वही बात आएगी कि 30 अगस्त को अगर आपका स्ट्रे वैकेंसी चलेगा तो 28 अगस्त तक आपको इनको इन्फॉर्म करना पड़ेगा कि आप यहाँ से विड्रॉ चाहते हैं। उस केस में आपको फीस का 50% ही यहाँ पर रिफंड किया जाएगा। तो फिर अब इसके बाद जो लास्ट राउंड है वो स्ट्रे राउंड है। हो सकता है स्ट्रे राउंड के बाद भी स्पेशल स्ट्रे राउंड हो जाए, वो गारंटीड नहीं होता। फिर भी अगर स्ट्रे राउंड में आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपको किसी भी स्टेज में, किसी भी राउंड में कॉलेज नहीं अलॉट हुआ होना चाहिए। अगर स्ट्रे राउंड में किसी बच्चे को पार्टिसिपेट करना है, चाहे उसको कॉलेज मिला है पीछे या नहीं मिला है, उसको एक हज़ार रुपये एडिशनली यहाँ पर UP NEET counselling में वहाँ पर डिपॉजिट करना पड़ेगा।
तब जाकर के वो काउंसलिंग में स्ट्रे वैकेंसी में पार्टिसिपेट कर पाएगा। सो लाइकवाइज प्रोसेस वही रहेंगे, लेकिन यहाँ पर स्पॉट राउंड ऑलमोस्ट आपका होता है। जो पहले मॉपअप राउंड वगैरह होता था उसकी जगह स्ट्रे राउंड ने ले लिया है। तो स्ट्रे राउंड के अंदर आपका एडमिशन का जो प्रोसेस है वन डे प्रोसेस में सब कुछ हो जाता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से लेकर के एवरीथिंग। यहाँ न्यू रजिस्ट्रेशन नहीं होता स्ट्रे राउंड में, ओनली जो रजिस्टर्ड स्टूडेंट है अप टू थर्ड काउंसलिंग जिन्होंने की भी यहाँ रजिस्ट्रेशन किया हुआ था, सिक्योरिटी दी हुई थी, वो यहाँ एलिजिबल होते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि भाई अगर ऑल इंडिया कोटे में भी कॉलेज मिला हुआ है और तब आप स्टेट में आ रहे हैं, यूपी स्टेट में स्ट्रे राउंड में, तो आप पार्टिसिपेट करेंगे, नहीं, आप नहीं पार्टिसिपेट कर सकते। स्ट्रे राउंड की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सिंपल वही रहेगी कि आप अगर कहीं भी कॉलेज नहीं ले पाए हैं ऑल इंडिया में चाहे अपने स्टेट में, तो फिर आप एलिजिबल स्ट्रे राउंड के लिए होंगे। यहाँ अब जो नेक्स्ट एक रूल, सबसे इंपॉर्टेंट रूल है, वो यह है कि अगर आपका यहाँ पर सारी चीज़ हो चुका है, अलॉटमेंट वगैरह हो चुका है, एडमिशन आप जो है सो लेने के लिए गए, लेकिन आप क्या करते हैं कि एडमिशन नहीं लेते हैं, केस वन, तो एडमिशन नहीं लेने के केस में आपका सिक्योरिटी वगैरह कुछ भी यहाँ पर रिफंड नहीं होगा। देर आफ्टर नेक्स्ट ईयर आप कभी भी 25-26 में अगर आना चाहते हैं इधर यूपी में NEET counselling पार्टिसिपेट करने के लिए, तो आप एलिजिबल नहीं होंगे। इसलिए ये ध्यान रखना है कि स्ट्रे राउंड में अगर कॉलेज को मिला है तो एडमिशन लेना मस्ट है, यहाँ छोड़ना आपके लिए मुनासिब नहीं होगा। देर आफ्टर स्ट्रे राउंड के अंदर जितने भी आपकी कैटेगरी वगैरह है उसमें वही सारी चीज़ें फॉलो होंगी। जो सीट जिसके लिए होगा उसके लिए पहले वहाँ पर उसी कैटेगरी के बच्चे को सीट दी जाएगी। अगर उस कैटेगरी का बच्चा नहीं आता है तो हाईएस्ट रैंक वाले को यहाँ पे प्रायोरिटी के हिसाब से वो सीटें दी जाती हैं, जो कि जनरल को ऑलमोस्ट वो सीटें जाती हैं। अब एक इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन फ्रेंड्स, जिसमें कि आपको ये समझ में आनी चाहिए कि चाहे प्राइवेट में या गवर्नमेंट में, आप MBBS में, डेंटल में, किसी भी पाठ्यक्रम में आप यहाँ पर पढ़ने के लिए जा रहे हैं, एडमिशन लेते हैं, तो यूपी के कॉलेजेस से ग्रेजुएशन इन मेडिसिन करने के बाद आपका इधर बॉन्ड सिस्टम लागू होगा। तो बॉन्ड सिस्टम में इधर थ्री इयर्स है और फाइव इयर्स है, तो ये सब आपको पहले से पता होना चाहिए, जो कि आप पहले से उनके ब्रोशर में चीज़ों को देख सकते हैं। ब्रोशर में बहुत सारे इन्फॉर्मेशन दी रहती है जिसको बच्चा मिस भी कर सकता है। लेकिन आप हमें दिए गए नंबर्स पे फ़ोन करके हमसे जब बात करेंगे, जब हमारे साथ रजिस्टर करेंगे for NEET counselling and queries आपके जितने ज़्यादा आएंगे उतने ज़्यादा क्लैरिटी आपकी होगी कि आपको MBBS अगर करना है तो उसके प्रोसेस के बारे में, उसके आफ्टर MBBS क्या करना होगा, ये सारी इंफॉर्मेशन के बारे में आप हमें दिए गए नंबर्स पे ज़रूर फ़ोन करिए।
और सबसे बड़ी बात क्या है कि अगर आप सवाल नहीं पूछेंगे तो सवाल का जवाब कैसे मिलेगा, वो आपके सवाल सवाल ही रह जाते हैं। इसलिए जब करियर का सवाल है तो ज़रूर से ज़रूर सवाल पूछिए और हमारे दिए गए नंबर्स पे फ़ोन करके हमारे साथ रजिस्टर करिए for NEET counselling assistance in AIQ all India quota and state quota deemed के लिए, चाहे आपके प्राइवेट MBBS के लिए, हमें दिए गए नंबर्स पे फ़ोन करके हमारे साथ रजिस्टर करके हमारे असिस्टेंस ज़रूर लीजिए। आप इस चैनल पे अभी नए आए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो को अगर पसंद करते हैं तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करिए। Thank you so much for watching.